इन दिनों लॉकडाउन के चलते सबसे ज़्यादा परेशान अगर कोई है तो वो है मजदूर वर्ग और वो लोग जो मेहनत मजदूरी करके और कारीगरी करके अपना जीवन यापन कर रहे हैं। सरकार सुविधा तो दे रही है लेकिन सभी तक ये सुविधाएं नहीं पहुंच पा रही। ऐसे में बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद ने बेसहाराओं का सहारा बनने का बीड़ा उठाया है। सोनू अभी तक बहुत सारे लोगों की मदद कर चुके हैं और उन्हें अपने घर तक पहुंचा चुके हैं। बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद इन दिनों गरीबों और मजदूरों की मदद कर देश भर में लोगों का दिल जीत रहे हैं। वो लगातार मुंबई और आसपास के इलाकों में लॉकडाउन के कारण फंसे प्रवासियों को उनके घर भेजने और खाने का इंतजाम कर रहे हैं। सोनू की इसी जिंदादिली को देखते हुए एक जगह तो उनकी मूर्ति बनाने की तैयारी की जा रही है। हाल ही में सोनू एक बार फिर चर्चा में आए जब उन्होंने 177 लड़कियों को एयरलिफ्ट किया जो केरल के एर्नाकुलम में फंसी थी। ये लड़कियां एक लोकल फैक्ट्री में सिलाई और कढ़ाई का काम करती हैं। फैक्ट्री कोविड 19 के कारण बंद हो गई। ऐसे में ये सभी मुश्किल में थी। सोनू के भुवनेश्वर में रहने वाले एक दोस्त ने इस बात की जानकारी दी, जिसके बाद सोनू ने कोची और भुवनेश्वर एयरपोर्ट को सरकार से ऑपरेट करने की मांग की। सूत्रों के मुताबिक लड़कियों के लिए बेंगलुरु से एक खास एयरक्राफ्ट कोची बुलाया गया, जो अब उन्हें लेकर भुवनेश्वर जाएगा ताकि वो अपने परिवारों से मिल सके। भुवनेश्वर से लड़कियों के गांव की दूरी दो घंटे की है। ये सफ़र पूरा करने के बाद वो अपने घरों पर होंगी। अपनी इसी जिंदादिली के चलते सोनू इन दिनों सभी के दिलों पर राज कर रही हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.